कावड यातरा को लेकर प्रशासन ने हाईवे को वनवे कर दिया है जिसको लेकर हाईवे से गुजरने वाले लोगों को आए दीन जाम से गुजरना पड़ता है इतना ही नहीं यहां सड़क हाथ से भी हो रहा है बुद्वार को जसपूर जिले के रेहर्ट थाना क्षेत्र के रायपूरी बॉर्डर के अनंदपूर गाउं के पास फिर एक सड़क दुरगटना हुई जिसमें दू वहान आपस में टकरा गए वहान में सवार चार लोग घायल हो गए सुचना मिलते ही घटना अस्तल पहुंचे सीओ अफजलगड अंजनी चतरवेदी ने आस्थानिय लोगों के द्वारा और पुलिसों के मदद से सीचों में भर्दी करवाया घायलों को जिसके बाद उन्हें हायर सेंटर रिफर कर दिया गया जस्पूर से प्रदीप शिर्वास्तों की रिपोर्ट थाना छित्र रिहड के रायपुरी चोखी के पास नेशनल हाईवे पर आज सायम लगबख साढ़े चार वजे दो डीसीम आपस में टकरा गई जिसमें दोनों डीसीम के चालक और परिचालक सहीद चार लोग घायल हो गए जिन्हें तत्काल पुलिस फोर्स मुके पर कि लग रही थी चानक नीद आने की वज़े से हाथसा हुआ कि सेस कारेवाई कराई जा रही है